हेलो फ्रेंड्स आज हम अपना नेक्स टॉपिक कवर करेंगे थियूरीज ओफ इमोशन और इससे पहले हमने और इससे पहले हमने अपना मॉटिवेशन कवर किया था यूनिट पूरा और उसके बाद हम कर रहे हैं इमोशन ठीक है अब सबसे पहले हम यह पढ़ेंगे और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और वीड था यह पकी आ बस अब करते होたい कहां को सब्सक्राइब का धश्राइब को में अब सब्सक्राइब की निच्चेक बक्राइब सारी वैलम आ गया, यह brain stem आ गयी आपके नीचे को, यह cortex पार्ट आ गया आपका, तो मैं हर एक जो भी हम topic करते हैं, जैसे creativity करेंगे, motivation करेंगे, emotions करेंगे, तो इसके साथ साथ मैं आपको brain का इसलिए बताती हूँ, जो सबसे जादा किसके लिए responsible है, आपका emotional intelligence के लिए भी responsible है, और यह जो बाकी parts हैं, इधर से आप पड़ सकते हो, hippocampus memory के लिए है, आपका memory के लिए, जो आपकी emotional memories होती हैं, वो भी यहाँ पर बनती है, फिर hypothalamus आगया आपका, यह thalamus पाट रहा, यह में गड़ ला रहा, यह वीच्छ ही hippocampus रहा, यह सारी बैलम आगया, यह thalamus आगया, आपका thalamus का बहुत important role है, यह क्या है, relay station है, information को लेता है, और information को आगे बास करते हैं, तो emotions में भी यह उतना ही important है, अब एक theory है, जिसने थalamus पे जादा focus किया है, वो भी हम पढ़ेंगे, फिर यह vessel का अगया आगया आपका, ठीक है, अब next हम चलते हैं अपनी theories पे सबसे बहले, जो theories of emotions थी, हम total 5 theories पढ़ेंगे इसमें, और सबसे बहले आपको यह पता होना चाहिए, कि basic हमारे कितने emotions हैं, तो basic हमारे कितने 6 emotions हैं, आपके happiness, sadness, fear, anger, surprise and disgust, ठीक है, और जो latest study आई है, आप गूगल करके देख सकते हैं, उसमें उन्होंने बोला कि 27 emotions हैं हमारे, ठीक है, यह भी आपको पता होना चाहिए, और सबसे पहले emotion के बारे में, यह emotion किसने invent किया, आपका Thomas Brown ने, ठीक है, और अगर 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 किसी को पता होगा कि feeling और emotion में क्या difference है, तो वो मुझे comment करके बता सकता है, उसके बाद आगए हमारे emotions में, हम क्या क्या include करते हैं, सबसे पहले आजाएगा हमारा physiological arousal, physiological arousal के आगए, आपके heart beat आगई, आपका, जो भी आपके internal चीज़े हैं, जैसे heart beat आगई, आपका, बिपी आगई, ठीक है, यह सारे क्या आगए, आपके physiological arousal आगई, जैसे shivering आगई, trembling आगई, फिर आगई आपका expressive behavior, जो आप express करते हैं चीज़ों, जैसे smiles आगई, फिर conscious experience तो इन सब को हम किसमें लेते हैं, आपके emotions में लेते हैं, ठीक है, उसके बाद emotions में क्या important है, सबसे पहले आपको कुछ stimulus होना चाहिए, कोई ऐसा event या object या thought होना चाहिए, फिर उसके बाद second चीज़ जो important है, वो आपकी subjective feeling आगई, थर्ड चीज़ आगई, physiological responses आगई, या physiological arous इसमें आपका heart rate आजाएगा, breathing आजाएगी, फिर उसके बाद क्या होना चाहिए, कि कुछ observable behavior होना चाहिए, जैसे कि expressive behavior बोल सकते हैं, आप उसको smiling, crying, ठीक है, उसके बाद आगया सबसे important चीज़ कि सबसे पहले emotions के बारे में किसने बोला था, तो सबसे पहले emotions के बारे में आपके किसने बोला था, Charles Darwin ने बोला था, यह क्या बोलते थे, कि इनका क्या belief था, emotions को लेके, कि जो हमारे body movement या हमारे facial expression है, हम जो individual है, वो इसको use करते हैं, communicate करने के लिए, ठीक है, अगर हमें किसी का internal state का पता करना, किसी के emotions का पता करना, तो उसके लिए क्या important है, facial expression important है, और यह इन्होंने क्या suggest किया था, कि जो emotional expression है, वो initially learned behavior है, ठीक है, और इन्होंने बोला था, कि यह ऐसे पहले, मतलब ऐसे psychologist थे, जिन्होंने emotion और facial expression के बीच का relationship study किया था, और क्या बोला था इन्होंने, facial expression और emotion के बीच का relationship इन्होंने study किया था, और इन्होंने बोला था, कि यह क्या है एक genetically inherited है और क्या है characteristics है entire human species की और इन्होंने यह conclude किया था कि जो facial expression है वो है similar है across culture और main इनकी जो contribution है आपको जो paper में पूछते हैं वो किसके लिए पूछते है facial expression या facial feedback hypothesis के बारे में बोलते हैं और इस चीज़ को आगे कौन लेके गया था पहली जो आपकी theory आती है आ तो क्या है James Langer theory तो यह किसने develop की थी William James and Karl Lange ने ठीक है इनके according क्या है कि emotion हम कब हम एक emotional reaction या emotion को feel करते हैं या कैसे एक emotion को हम interpretate करते हैं ठीक है तो सबसे पहले physiological arousal होना चाहिए उसके बाद हमें बता लगेगा कि हम क्या emotion feel करने हैं सबसे पहले कोई event होगा event भी बोल सकते हो stimulus बोल सकते हो फिर arousal होगा फिर हम उस चीज़ को interpretation देंगे और उसके बाद हमें emotion feel होगा we experience different event our nervous system develop physiological reaction जब हम क्या करते हैं different different events को क्या करते हैं experience करते हैं तो हमारा जो nervous system है वो एक physiological reaction डेवलप करता है उस experience के लिए और उस physiological experience क्या create करता है हमें emotional reaction physiological reaction क्या आगया आपका जैसे आपका heart rate increase हो जाएगा BP low हो सकता है shivering हो सकती है breathing rate जादा हो सकता है ठीक है उसकी वज़े से क्या होगा emotional reaction एमोशनल reaction क्या आगया fear, anger, sadness और भी बहुत सारे जो भी आप लगा सकते हो इधर लगा सकते हो example हम लेंगे सबसे पहले sound of gun ठीक है जैसे कोई shoot की आवाज आगई आपको उससे physiological reaction आएगा rapid heart rate, heart beat बोल सकते हो trembling, subjective experience क्या आएगा fear पहले physiological response आएगा उसके बाद आपका subjective experience यानि की emotion आएगा fear और इसको हमने rename करके क्या बोला था facial feedback hypothesis जो facial feedback hypothesis है वो किसको sport करती है आपके James Lange theory को sport करती है और या दखना ये question बहुत बार paper में पूछते हैं और facial feedback hypothesis आपको किस ने दिया है Charles Darwin and James ने बलाब William James ने और इसको हम peripheral feedback effect भी बोलते हैं और आपका facial feedback hypothesis क्या बोलता है कि जो once facial expression directly affected their emotional experience second theory आगई हमारी cannon bird की theory ये कब आई थी 1994 में इसको किस ने पर पोस किया था ये theory कोन लेकिया आए था William Walter Cannon and Philip Bart ठीक है और इन्होंने क्या बोला था कि जो thalamus है वो important role play करता है emotions के लिए receive करता है information को environment से और simultaneously उसको send करता है कहां cortex में और आगे वो कहां जाती है आपके automatic nervous system में और जो emotional experience है expression है result from activation of subcortical center of brain अब इधर आगया आपका सबसे पहले event आएगा इसके साथ arousal और जो emotion है वो एक साथ आएंगे ठीक है simultaneously तो होंगे एक साथ होंगे बट independent होंगे और maintain that arousal and appraisal are triggered by thalamus इन्होंने सबसे ज़्यादा है कि इस पर focus किया था कि thalamus की वज़ा से ही हो रहा है अब जो physiological आपके reaction हो रहे हैं ये किस की वज़ा से हो रहा है आपका automatic nervous system की वज़े से और जो आप साथ साथ में subjective stage उसको label दे रहे हो as emotion वो कौन कर रहा है आपका cerebral cortex ठीक है जैसे कि आगया sound of gun rapid heart rate and fear ये एक साथ होगा ठीक है इसको two factor theory भी बोल सकते हैं और इसमें two factor क्या आगया आपके physiological arousal and cognition जो हम label करते हैं सबसे पहले आगया event आएगा इसमें फिर arousal आएगा फिर हम cognitive label करेंगे और फिर emotion आजाएगा ठीक है जब आपके पास event आगया event ये stimulus आया ठीक है जैसे कि आपको कोई snake दिख जाता है आप अखेले ले कल रहे हो arousal क्या होगा एक दम से आपको आगया अगर snake आजाए आपकी तो ऐसे सांसी रुख जाईगी है ना ये increase heart rate भी हो सकती है और decrease भी हो सकती है उसके बाद क्या हो गया cognitive label क्या है आप बोलो कि that's scary मतलब आप अपनी reasoning यूज करोगे कि ये एक dangerous animal है हम अखेले हैं हमारे हाथ में भी कुछ नहीं है कि हम इसको side पे कर पाएं ठीक है ये आगया cognitive label और आप इस cognitive label को किसके साथ associate करोगे physiological arousal के साथ और उसके बाद क्या आएगा आपका emotion क्या आजाएगा fear अब हम इसकी एक और example देते हैं अगर इदर समझ नहीं आए हो आपको जैसे कि आप अकेले हो ठीक है dark room में light चली गए बिल्कुल अकेले बैठे हो external stimulus क्या आगया आपका dark room फिर आगया arousal heart rate increase हो आप शीवरिंग हो जाएगी कहियों को तो sweating भी हो सकती है तो यह क्या आगया आपका physiological arousal cognitive label क्या आजाएगा आप associate करोगे कि जो physiological arousal जो आपका हुआ है उसको आप fear के साथ connect कर दोगे which is immediately followed by your conscious experience ठीक है और वो जो आप feel कर रहे हो कि आपको डर लग रहा है शीवरिंग हो र एक्स्टर्नल क्यूब को किसके साथ अपने physiological arousal के साथ और वहां से क्या होगा emotion आजाएगा fear ठीक है अब आ गया इसमें क्या क्या चीज़ें important है आपकी आपके sketcher singer theory में external environment arousal cognitive level मतलब event of reasoning फिर उसके बाद क्या आगया जैसे आगया event cause physiological arousal ठीक है we try to find a reason for this arousal then we experience and label the emotion और यह theory क्या suggest करती है कि जो physiological arousal है अकेले responsible नहीं है emotional response के और therefore it take into account the cognitive aspect of emotional reaction अब simple आपको question आसे भी पूछ सकते हैं कि आपके event और emotion के बीच में कौन सी theory है जो किसको लेके आती है आपके cognitive level और physiological reaction आपको पता होना चाहिए sketcher singer यह ऐसे भी बूछ सकते हैं कि sketcher singer theory में event और stimulus के बीच में कौन आएगा तो आपको यह भी बता होना चाहिए कि cognitive level और arousal क्योंकि last year ऐसे ही question ने पूछा था पड़ वो Lazarus की theory के लिए पूछा था और उधर कौन था important नहीं शायद इसके लिए पूछा था तो इधर क्या था cognitive appraisal था आपका important उसके बाद आगई हमारी next theory Lazarus theory इन्होंने किस पर बात किया थाट पर बात किया यह बोलते हैं कि जो event और emotion है या arousal है तो वो किसकी वज़े से होता है हम क्या उसमें यूज करते हैं थाट यूज करते हैं इन्होंने क्या बोला thought must come before any emotion or physiological arousal ठीक है you must think about situation आप सबसे पहले situation के बारे में सोचोगे जब अगर आप कोई भी emotion फील करोगे उससे पहले आप क्या करोगे situation के बारे में सोचोगे फिर जाके आपको क्या होगा emotion फील होगा जो आपको future में आपको किसी situation को लेके आपको negative view है आपको लगेगा कि मैं इस चीज को handle नहीं कर सकता हूँ stress को वो threat हो जाएगा पर future की चीज को लेके अगर कोई change आ रही है आप उस change को as a challenge accept करते हो आप बोलते हो नहीं मैं यह कर सकता हूँ इस चीज के साथ cope करने की ability है मेरे में तो वो क्या हो जाएगा आपका challenge हो जाएगा ठीक है इन्होंने transactional model of stress and coping भी दिया था जो किसने दिया था Lazarus and Fockman ने 1987 में उसमें इन्होंने किसकी बात की थी cognitive and behavioral responses की अब इन्होंने दिये थे two type of appraisal यह आगया आपके primary appraisal और secondary appraisal और जो primary appraisal है इसमें क्यों होता है कि जैसे कोई new situation आगयी आपकी life में ठीक है अब आप खुद से सोचोगे क्या यह stress लेने की चीज है अगर आप बोलोगे कि नहीं है no तो आपको stress नहीं होगा बट अगर आ एकदम से paper आगया ठीक है अभी जैसे anti आगया paper करते जा रहा है बट एकदम से अगर वह announce कर दें कि आपका 6 दिन के बाद paper है और admit card भी आपके 2 दिन में आजाए तो उदर आपको क्या होगा आपको लगेगा क्या मैं इस चीज को handle कर सकता हूँ अगर आपको लगेगा no तो हम क्या चीज़े लेते हैं refer to the perception of new and challenging environment जो new and challenging environment होता है हमारा उसको हम positive and negative ये neutral लेते हैं उसके consequences को scoundry में हम क्या करते हैं कि हमारे पास क्या coping abilities हैं उसके लिए resources हैं हमारे पास ऐसी चीज़े हैं कि हम उस चीज़ को achieve कर भाएं ठीक है यह क्या आगया आपका scoundry appraisal उसके आपको opponent process theory आपको motivation में भी मिलेगी आप जब eyes का structure पढ़ते हैं जब मैंने उदर theories कराई थी उदर भी एक color की theory है वो भी opponent process theory है ठीक है तो जो opponent process theory है वो क्या बोलती है emotion की opponent theory आपको क्या बोलती है कि जो emotional reaction है is followed automatically by an opposite reaction एक opposite reaction को अगर कोई positive reaction है अगर कोई positive आपका reaction है तो वो negative क follow कर रहोगा जैसे कि अगर कोई individual इदर हम drug की example ले सकते हैं drug लेता है ठीक है अगर उसको पहले क्या हो रहा है positive बड़ा negative feel हो रहा है वो drug लेगा ठीक है जब वो लेगा उसको थोड़ी दिर के लिए positive feel होगा बट जब वो नहीं लेगा उस चीज का असर कम हो जाएगा तो उस का effect क्या होगा positive होगा तो इस तरीके से आप इसकी और वी example google करके वे देख सकते हैं खुद के daily life में भी examples देख सकते हैं opponent process इधर लगा सकते हैं आपके अभी कुछ बच्चे जासे वीडियो पूरी देखेंगे कुछ नहीं देखेंगे कहीं को boring लगेगी बट कुछ सोचेंग आसे अपना time दे रहे हैं खुद को है न struggle कर रहे हैं motivate कर रहे हैं कि हम करेंगे बट कल को क्या होगा उसका positive reaction मिलेगा तो इसी type में यह क्या हमारी opponent process theory तो theory of motivation है एक opponent process वो भी यही बोलती है ठीक है तो इधर हमारी theories खतम होती हैं उसके बाद जो 27 human के emotions है जो मैंने आपको starting में पताया था कि new study आई है वह यह है 27 emotion आप इनको पढ़ लेना एक बार next आगया हमारा हां यह रहा आपका mechanism की किस तरीके हम motivate होता है एक individual अब इस diagram को अच्छे से देखो कि आपके दिमाग से कभी नहीं निकलेगा कि emotion के लिए कौन सा part responsible है और जितनी वारी मैं इतनी वारी हर ए आगया आपका जैसे threat आगया response to threat कैसे होगा सबसे पहले ही यह आगया आई जाएगा आपकी यहां से stimulus गया ठीक है कहां जाएगा आपका thalamus में जाएगा क्योंकि thalamus किया आपका relay station है information को लेता है और उसको आगे बास करता है इधर से कहां चलेगा आपका visual cortex में गया और यह इसके बाद आगया किसके लिए responsible है responsible for response and memory of emotion especially fear ठीक है उसके बाद आगया आपका इधर से आप इसको पढ़ सकते हो brain को फिर से एक बड़ी में repeat करती है आपका cerebellum है चलो अब हम क्या करते हैं इसको एक बड़ी repeat कर ही लेते हैं तो cerebellum आगया यह आपका thalamus आगया यह आपक जो pictutory gland के इधर है यह hippothalamus आगया ठीक है फिर यह क्या आगया आपका pictutory gland आगया यह आपका amigardल आगया यह आपका hippothalamus आगया यह आपकी brainstem आ गई और यह आपका cerebellum आगया अब हम extra जीस क्या करते हैं इसमें कि जो cerebellum है वो क्या आप क्या वो आपको कौन सा पार्ट आ होगे मतलब आपको खुद पता होना चाहिए कि सबसे पहले टैली एंसी फिलाउन फिर डाई एंसी फिलाउन टैली फिर मैस मीडर ब्रें फिर मैट पॉन एंड सारी वेलम मैस मैट एंड माई एंसी फिलाउन ठीक है अब ऐसे करके आप हर एक मतलब जब भी आप brain की एक कोई डाईग्राम देखते हो तो उधर आप अपने मतलब revise कर सकते हो कि कैसे कैसे चीज़े चल रही हैं इधर आप ये भी कर सकते हो कि individual का brain कितनी current पे activate होता है तो वो भी मैंने बताया था उसका weight कितना होता है 1.36 kg ठीक है इस तरीके आप चीजों को revise कर सकते हो जितना revise करोगे त अपकी help होगी ठीक है तो ये रही आपकी theories जेम्स लैंजर में हमने क्या पढ़ा कि सबसे पहले physiological reaction आएगा फिर emotion आएगा कैनन बर्ण में हमने पढ़ा कि दोनों चीज़ें एक साथ होंगी फिर हमने sketcher सिंगन में क्या पढ़ा कि event के बाद हमारा क्या होगा opponent process theory पढ़ी और सबसे पहले हमने क्या पढ़ी थी डार्विंग की theory पढ़ी थी इन्होंने बोला था कि जो behavior है या कौन सा हमारा जो emotion behavior है या expression है वो हम learn करते हैं और इन्होंने inheritance के बारे में बात की और इन्होंने क्या बोला था कि facial feedback hypothesis के बारे में भी बात की थी ठीक है और इसके साथ हमारा यह complete होता है और अगर आपको वीडियो यह अच्छी लगेगी तो like करना चानल को subscribe करना और वीडियो को share भी करना thank you और notes आपको नीचे description box में मिल जाएंगे